आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल SARKARI GURUJEE में। आज हम पढ़ने वाले हैं paryavaran aur ham का अध्याय पाँच, जिसका शीर्षक है swad alag alag। अध्याय के बीच जो प्रश्न हैं उनका उत्तर भी हम साथ ही बनाते जाएंगे। आइए पाठ शुरू करते हैं। खाने की चीज़ें कई प्रकार की होती हैं, इनके स्वाद भी अलग-अलग होते हैं। कुछ खाने की चीज़ें मीठी होती हैं तो कुछ तीखी। तो आइए प्रश्न संख्या एक देखें। नीचे कुछ चीज़ों के नाम दिए गए हैं, उनका स्वाद बताइए। तो आइए चीज़ों के नाम देखते हैं, फिर उनका स्वाद बताते हैं। जलेबी, जलेबी मीठी होती है तो यहाँ स्वाद में हमने लिखा है मीठा। अचार खट्टा होता है। लड्डू मीठा होता है। कचौरी नमकीन होती है। मिर्च तीखा होता है। करेला कड़वा होता है। आंवला कसैला होता है। इमली खट्टा होता है। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या दो, मुंह के किस अंग की वजह से हमें वस्तुओं का स्वाद पता चलता है? उस अंग का नाम लिखिए और उसका चित्र बनाइए। तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। मुंह के अंग जीभ से हमें वस्तुओं के स्वाद का पता चलता है। चित्र बनाने की गतिविधि आपको स्वयं ही करनी है। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या तीन का एक, जीभ को दांत से सटाकर रसगुल्ला शब्द बोलिए। क्या आप रसगुल्ला शब्द सही से बोल पाए? तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। नहीं, जीभ को दांत से सटाकर हम रसगुल्ला शब्द नहीं बोल सकते। आप कोशिश कर सकते हैं, आपको रसगुल्ला बोलने में परेशानी होगी, आप सही से नहीं बोल पाएंगे। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या तीन का दो, स्वाद की पहचान के अलावा जीभ हमारे और किस-किस काम में मदद करती है? तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। जीभ हमें भोजन चबाने के दौरान उसे घुमाने फिराने में मदद करती है। जीभ से लार निकलता है जो चबाए गए भोजन को गीला कर देता है, जिससे उसे निगलने में आसानी होती है। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या चार, हम लोग भोजन चूस कर, चबाकर तथा निगल कर करते हैं, लेकिन पशु पक्षी अपना भोजन किसी एक खास तरीके से ही करते हैं। नीचे कुछ जीवों के नाम दिए गए हैं, आप इन्हें सारणी के अनुसार छांटिए। तो आइए जीवों के नाम देखते हैं। हिरन, तितली, मेढक, बकरी, कुत्ता, मक्खी, शेर, घोड़ा, गधा, मच्छर, भैंस, मोर, खरगोश, मछली, सांप, खटमल, छिपकली, मुर्गा। तो आइए इन्हें सारणी के अनुसार छांटते हैं। चबाकर भोजन करने वाले जीव हैं हिरन, बकरी, कुत्ता, शेर, घोड़ा, गधा, भैंस और खरगोश। चूसकर भोजन करने वाले जीव हैं तितली, मक्खी, मच्छर और खटमल। निगलकर भोजन करने वाले जीव हैं मेढक, मछली, सांप, छिपकली, मोर और मुर्गा। आइए आगे बढ़ते हैं।
दांत बत्तीसी। कल मैं रोहित से बोली, आंख मीच और मुंह खोल। उसने सोचा मन ही मन, आता है लड्डू मुंह में गोल। मैंने झटपट गिन डाले उसके मुंह के सारे दांत और बनावट देख के उनकी फिर बोली मैं अपनी बात। आइए कुछ करके देखिए। बिना दांतों को काम में लाए रोटी खाकर देखिए। सिर्फ पीछे के दांतों से गाजर, मूली, सेब काट कर देखिए। बिल्कुल सामने वाले दांतों से गन्ने को छील कर देखिए। तो ये गतिविधि आपको स्वयं ही करनी है। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या पाँच, अगर आपके मुंह के दांत न हो तो क्या होगा? तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। अगर हमारे मुंह में दांत न हो तो हम अपने भोजन को चबा नहीं पाएंगे। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या छः, आप भी अपने साथी के दांतों को देखिए और बताइए। तो आइए प्रश्न संख्या छः का एक देखें। क्या सभी दांत एक जैसे दिखाई दे रहे हैं? तो इसका उत्तर होगा नहीं, सभी दांत एक जैसे दिखाई नहीं देते हैं। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या छः का दो, हमारे मुंह में कुछ दांत हमें खाने की चीज़ों को काटने में मदद करते हैं, कुछ छीलने में और कुछ चबाने में। चित्र में तीनों तरह के दांतों की पहचान कीजिए। तो आइए चित्र में दांतों की पहचान करते हैं। सामने की ओर जो दांत हैं वो हमें काटने में मदद करते हैं और कृंतक कहलाते हैं। पीछे की ओर वाले दांत चवर्णक कहलाते हैं और हमें चबाने में मदद करते हैं। सामने की तरफ बगल वाले दांत रदनक कहलाते हैं जो हमें छीलने में मदद करते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छः का तीन, पिछले पृष्ठ पर बने चित्र में अलग-अलग तरह के दांतों की संख्या का पता लगाइए और सारणी में भरिए। तो आइए दांतों का पता लगाते हैं और सारणी में भरते हैं। काटने वाले दांत, काटने वाले दांत कृंतक कहलाते हैं और इनकी संख्या आठ होती है। छीलने वाले दांत, छीलने वाले दांत रदनक कहलाते हैं और इनकी संख्या भी आठ होती है। चबाने वाले दांत, चबाने वाले दांत चवर्णक कहलाते हैं और इनकी संख्या सोलह होती है। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या छः का चार, क्या आपके चबाने वाले सभी दांत एक जैसे हैं या अलग-अलग? तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। हमारे चबाने वाले सभी दांत एक जैसे नहीं हैं। चबाने वाले सभी दांत अलग-अलग तरह के होते हैं। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या सात, बताइए। तो आइए सारणी को देखते हैं। क्रम संख्या, प्रकार, इनसे क्या-क्या खाते हैं। तो आइए क्रम संख्या एक देखें। काटने वाले दांत, काटने वाले दांत कृंतक कहलाते हैं। हम इनसे खाते हैं अमरूद, सेब, प्याज, हरी मिर्च, गाजर, मूली इत्यादि।
क्रम संख्या दो देखें। चबाने वाले दांत। चबाने वाले दांत चवर्णक कहलाते हैं। इनसे हम सभी प्रकार के भोजन को चबाते हैं। क्रम संख्या तीन, छीलने वाले दांत। छीलने वाले दांत रदनक कहलाते हैं। इनसे हम गन्ना इत्यादि छीलते हैं। विभिन्न प्रकार के दांतों के अलग अलग नाम होते हैं। काटने वाले दांत कृंतक कहलाते हैं, अंग्रेजी में इसे इंसाइजर कहते हैं। छीलने वाले दांत रदनक कहलाते हैं, अंग्रेजी में इसे केनाइन बोलते हैं। चबाने वाले दांत चवर्णक कहलाते हैं, अंग्रेजी में इसे मोलर कहते हैं। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या आठ, कौन सा दांत किस औजार की तरह काम करता है? पिलास की तरह, रदनक या छीलने के काम आता है। खरल की तरह, चवर्णक या पीसने के काम आता है। कैंची की तरह, कृंतक या काटने के काम आता है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या नौ का एक, दांत हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। क्या इनकी संख्या बच्चे और बड़ों में एक समान रहती है या अंतर रहता है? तो इसका उत्तर होगा अंतर रहता है। ज्यों-ज्यों बच्चों की आयु बढ़ती जाती है, दांतों की संख्या भी बढ़ती जाती है। आइए अगले प्रश्न को देखें। आइए प्रश्न संख्या नौ का दो देखें। अलग-अलग उम्र में दांतों की संख्या का पता लगाइए। तो आइए पता लगाते हैं। उम्र, दांतों की संख्या। छह माह का बच्चा या बच्ची तो उनके दांतों की संख्या होती है चार। दो से तीन वर्ष का बच्चा या बच्ची, उनके दांतों की संख्या होती है सोलह। आठ से नौ वर्ष का बच्चा या बच्ची, उनके दांतों की संख्या होती है बीस। और इक्कीस साल से ऊपर के जो व्यक्ति हैं उनके दांतों की कुल संख्या होती है बत्तीस। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या दस, जन्म के बाद आने वाले दांतों को क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर होगा जन्म के बाद आने वाले दांत को दूध का दांत कहते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह का एक, क्या आपके दांत गिरे हैं? क्या इनकी जगह नए दांत आ गए? तो इसका उत्तर होगा हाँ, मेरे दांत गिरे हैं और इनकी जगह नए दांत आ गए। प्रश्न संख्या ग्यारह का दो, अपने दादा दादी से पता कीजिए कि अगर उनके दांत टूटते हैं तो क्या वे वापस आ जाते हैं? तो इसका उत्तर होगा दादाजी से पूछने के बाद पता चला कि दूसरी बार दांत गिरने के बाद वे वापस नहीं आते हैं। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या बारह, भोजन चबाने में दांत और उसका स्वाद लेने के लिए जीभ की आवश्यकता होती है। अगर दांत गंदे हों तो कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं। इन्हें नियमित रूप से साफ करना आवश्यक है। आप अपने दांतों की सफाई कैसे करते हैं? तो आइए इसका उत्तर जानते हैं।
मैं अपने दांतों की सफाई टूथब्रश और टूथपेस्ट से करता हूँ। कई बार मैं अपने दांतों की सफाई के लिए दातुन का प्रयोग भी करता हूँ। आइए आगे बढ़ें। जिस तरह हमारे दांत होते हैं, उसी तरह जानवरों के भी दांत होते हैं। उनके दांत भी गिरते हैं। कुछ जानवरों जैसे घोड़ा और शेर के भी दांत मनुष्यों की तरह एक बार गिरते हैं और उसकी जगह फिर नए दांत आते हैं। लेकिन सांप और मगरमच्छ अपने जीवन में कई बार दांत बदलते हैं। इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाप्त हुआ। मिलते हैं अगले वीडियो में नए अध्याय के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।